नमस्कार साथियों मैं हुई अप्रकास उत्ता और आपका स्वागत है मेरे रिटू चनल विजी टेक आड़ी आज में साथियों आज की इस वीडियो में मैं इस पचास वार्ट सोलर पैनल से आपको अपने घर के कुछ DC अप्लाइंसे को चला कर दिखाऊंगा इस पचास वार्ट सोलर पैनल से आप क्या-क्या यूज कर सकते हैं क्या-क्या इससे चला सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ साथियों अगर आपने यवे तक इस चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिए और साथ में बने बिल बटन को तबा कर आल नाटिफिकेशन को भी पान करिए ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो को अपलोट करूँ आप वहाँ से जाकर कर देख सकते हैं और अगर आप इस सुलर पैनल को खरीना चाहते हैं तो ये लूम सुलर कंपनी का है आप इसको डाइट इसकी वेबस्टाइट से खरी सकते हैं इसका भी लिंक आपको नेचे वीडियो के डिस्कोस में मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर कर इसको खरी सकते हैं तो चलिए साथियों बिन टाइम वेस्ट के ये वीडियो को सुरू करते हैं ये देख लिजिए साथियों मैंने अपने सुलर को धूप में रख दिया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये देख लिजिए जिसको मैं अभी आपको चला कर दिखाऊंगा तो ये देख लिजिए मेरे पास दो पंके हैं और एक बैटरी है जो कि लेड एसिड है और एक 9 वाट का 12 वोल्ट डिसीड वल्ब है अभी मैं इन सब चीजों को आपको चला कर दिखाऊंगा तो साथीयों, ये जो शोलर से हमारा वायर आया हुआ है इसका मैं आपको बोल्टेज पहले चेक करके दिखा दे रहा हूँ कि ये कितना बोल्ट अभी दे रहा है अभी सुबह का टाइम है तो ये देख लीजिए मैं आपको दिखा दे रहा हूं यह रहा मल्टी मीटर और आप इसका बोल्टेज देख सकते हैं 21.98 ऐसे करके यह आ रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हैं 21.9 अभी इसका बोल्टेज आ रहा है और अब हम इस वायर से इस बलब को कर्नेट करके दिखाते हैं तो यह देख लिजिए यह कितना तेजी से जो है जल रहा है डारेक्ट और इससे जो है मैं अपना यह फेन करनेट करके दिखाता हूँ तो इसका पिन मैंने जो है पहले से जोड लिया है ताकि जो है आपका समय बरबाद ना हो तो यह देख लिजिए यहाँ पर यह लाइट जो है जलने लगा अब इसको मैं चला कर आपको दिखाता हूँ तो यह देख लिजिए कितनी तेजी से जो है यह पंका चल रहा है आप इसको डाइट चला सकते हो अब इसी तरह मैं इस पंके को और इस लाइट को एक साथ जला कर आपको दिखाता हूँ तो चलिए मैं फटा फट जो है इसमें इस वायर को अटेच कर रहा हूँ तो यह देख लिजिए यह जलने लगा अब इस पंके को मैं चला कर आपको दिखाता हूँ यह देख लिजिए इसका इसप्रिट थोड़ा सा कम हो गया है लेकिन अगर आप चार्ज कंट्रोलर लगा कर चलाओगे तो एकदम बढ़िया स्पीड में चलेगा यह डायर्ट चला रहा हूँ तो इसलिए जो है थोड़ा सा इसका पावर कम हो गया है यह मैंने याभी इस डिसीव बल्ब को हटा दिया है अब मैं अपने दूसरे वाले फैन को इसमें अटेज करके आपको दिखा रहा हूँ तो यह देख लिजीए इसका यह वायर है तो यह देख लिजीए मैं इसको जो है इसके वायर में अटेज कर दे रहा हूँ और देखिए कितनी तेजी से जो है ये फैन चल रहा है अब मैं अपने दूसरे वाले फैन को भी चालू कर रहा हूँ तो ये देख लीजिए दोनों चल रहा है लेकिन जो है इस्पीड जो है थोड़ा सा कम हो गया है जैसा कि आप देख पा रहे है ये दोनों फैन्स जो है हाई पावर के है इसलिए जो है इस्पीड जो है थोड़ा सा कम हो गया है लेकिन फिर भी जो है चल रहा है अगर आप चार्ज कंट्रोलर का इस्तिमाल करोगे तो ये बराबर चलेगा तो ये देख लिए जैसे मैं इसके बटन को बंद करता हूं तो उसकी स्पीड जो है बढ़ जाएगी और जैसे ही इसको मैं आन करता हूं तो इस्पीड जो है कम हो जा रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं अब मैं आपको इस बैटरी को चार्ज करके दिखा दे रहा हूं इसका जो अभी पॉइंट है तो ये देख लिए इस बैटरी का अभी जो बोल्ट बता रहा है 12.8 बोल्ट इसका बता रहा है अभी मैं इससे डायर्ट चार्ज करके आपको दिखा रहा हूं तो मैं पहले इसको बंद कर दे रहा हूं इस देख लिए अब इसको जो है मैं इसमें अटेच कर दे रहा हूं यह पलस टू पलस और माइनस टू माइनस तो यह देख लिए यह डायर्ट जो है चार्जिंग होने लगा अभी मैं आपको इसका बोल्ट चेक करके दिखा दे रहा हूं यह देख लिए 16.12 करके बता रहा है यानि इसमें जो है करंट आ रहा है अभी कुछ टाइम इसको मैं चार्ज परसे लगा कर छोड़ दे रहा हूं फिर जो है इसका बोल्ट आपको मापकर दिखाऊंगा तो साथियों इस बैटरी को मैंने 2 मिनट चार्ज पर लगाया डायक्ट सोलर पैनल से अब इसे मैं निकालकर आपको दिखा रहा हूं इसका बोल्ट आपको चेक करके दिखा रहा हूं कि इसका बोल्ट कुछ बढ़ा या नहीं यह चार्ज हुआ या नहीं तो यह देख इसका पॉइंट आपको चेक करके दिखा दे रहा हूं यह देख लिजिए 14 पॉइंट 6 हो गया जबकि मैंने 2 ही मिनट जो है इसको चार्ज पर लगाया तो अगर आप इसको डायक्ट चार्ज पर लगा रहे हो तो केवल 2-5 गंटे ही लगाईए चाहे हो लेडेशिट बैट कीजिएगा नई तो जो यह बैटरी खराब होने का डर रहता है अगर आप डारेट सोलर पैनल से लगाते हो तो यह सोलर पैनल पूरी तरह से IP68 certified है इसलिए आप इसको खरीच सकते हो इस पर भरोस्ता कर सकते हो इसका बाइंग लिंक आपको नीची डिस्क्रिप्शन में मिल हो